Hello my dear students, कैसे हो दोस्तों? तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है पढ़ने और इस पढ़ाने वाली महफिल में। This is your English mentor Shravan Chavda welcomes you in today's महफिल my dear students. आप सभी अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, शानदार होंगे, इसकी मैं कामना करता हूं और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से और अच्छी चल रही होगी, ऐसी भी मैं कामना करता हूं। तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है पढ़ने और इस पढ़ाने वाली महफिल में। Very good evening, very good evening. अरे वाह, एक बच्चा कह रहा है मुझे सब कुछ याद हो गया, तैयारी किस चीज़ की करूं? वाह क्या बात है, तुम्हारी तो मैं तारीफ क्या करूं, क्या बात है, क्या बात है। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है पढ़ने और इस पढ़ाने वाली महफिल में। दोस्तों आज की इस महफिल में हम दो चैप्टर्स को पढ़ने वाले हैं। हाँ, दो चैप्टर्स को पढ़ने वाले हैं और सबसे पहला जो चैप्टर है वो आपका है Foot Prints Without Feet. ठीक है, Foot Prints Without Feet आपका चैप्टर रहने वाला है। अब एक बार तो सबसे पहले रिक्वेस्ट यही है कि फटाफट से शेयर कर दो, ठीक है, लाइक कर दो, ताकि मैं अपनी इस घमासान, हाँ इस घमासान यात्रा को ज़बरदस्त तरीके से शुरू कर सकूं, शानदार तरीके से सब तक पहुंचा सकूं। चलिए दोस्तों, तो पढ़ने और इस पढ़ाने वाली महफिल में Foot Prints Without Feet पहला चैप्टर है। This chapter when we talk about this, हाँ exclusively when we talk about this chapter, there is a scientist. यहां पर कौन है? एक साइंटिस्ट है। कौन है मेरे दोस्तों? साइंटिस्ट है, ठीक है। और वो साइंटिस्ट जो है वो कहीं ना कहीं मैं कहूं तो वो क्या करना चाहता था, ह्यूमन बॉडी को ट्रांसपेरेंट करना चाहता था। वो चाहता था कि ह्यूमन बॉडी क्या हो जाए, ट्रांसपेरेंट हो जाए। और इसके लिए वो क्या करता है, कुछ रेयर ड्रग्स होते हैं ना, उन रेयर ड्रग्स को निगल लेता है, है ना, उन रेयर ड्रग्स को निगल लेता है और फाइनली वो फाइनली वो मिस्टर इंडिया बन ही जाता है। हालांकि वो मिस्टर इंडिया नहीं, वो मिस्टर लंदन बनता है, यानी कहने का मतलब वो लंदन में गायब होता है, ठीक है। तो बड़ा ही ज़बरदस्त चैप्टर है, बड़ा ही फेमस चैप्टर है, काफ़ी समय से इसे कभी नहीं हटाया गया है, तो अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। चलिए कहानी की शुरुआत करते हैं। क्या होता है इस व्यक्ति के साथ, ये देखने के लिए चलते रहिए मेरे साथ साथ। हम्म, आपको यहाँ कुछ फुटप्रिंट्स दिख रही हैं, यहाँ पर पैरों के निशान दिख रहे हैं, यही है हमारी स्टोरी। चलिए स्टार्ट करते हैं। Okay, the story tells us about an eccentric scientist, जिसका मतलब था सनकी प्रकार का वैज्ञानिक, who wants to make the human body transparent. In order to do so, ऐसा करने के लिए he swallows some rare drugs. वो क्या करता है, निगल लेता है कुछ ड्रग्स को, ठीक है, हाँ, and becomes as transparent as a mirror. और वो क्या करता है, जैसे ही उन रेयर ड्रग्स को निगलता है ना, तो वो सही में ऐसा ट्रांसपेरेंट हो जाता है जैसे कि कोई मिरर होता है। हालांकि but solid like a sheet of glass, लेकिन उसका शरीर गायब भले ही हो गया है, दिखाई भले ही नहीं दे रहा है, लेकिन अगर वो यहां खड़ा है, हमें दिखाई नहीं दे रहा है, और मैं अगर ऐसे पुश करूंगा तो उसको धक्का जरूर लगेगा, क्योंकि वो सिर्फ दिखना बंद हुआ है, वो है तो सही अस्तित्व में, है ना, ठीक है। अब क्या होता है Foot Prints Without Feet में, समझते हैं।
चैप्टर की बिगिनिंग होती है, हाँ, two boys got surprised to encounter a barefooted man, हाँ, in the middle of London, but where was the man? अचानक से क्या होता है, दो लड़के होते हैं, वो दो लड़के लंदन की गलियों में घूम रहे होते हैं और अचानक से उनको एक नम, नंगे पैर वाला व्यक्ति कोई ना कोई जो वहां चला होगा, है ना, उसके पैरों के निशान दिखते हैं। Then they start thinking that who can be this person, हाँ, without any slippers और शूज, हाँ, और in the middle of this street और London I should say in such a winter, कैसे एक इंसान जो है बिना जूतों के रह सकता है। वो सरप्राइज हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही वो सरप्राइज होते हैं, ये दो कदमों के निशान और आगे आगे बढ़ते रहते हैं। Then they then they start thinking कि भाई आगे कौन व्यक्ति होगा, हाँ, जो इस प्रकार से चल रहा है, आखिर है क्या ये मामला। They gazed and gazed and suddenly new uh, foot feet began taking shape and after a few yards they began fainting. फिर वो उसे घूरते रहते हैं, पैरों के निशान को। अचानक से ना जाने कहां से नए नए पैरों के निशान बनने शुरू होते हैं और थोड़ी ही देर बाद वो पैरों के निशान फेंट होने लगते हैं, यानी कि हम्म, बिल्कुल हल्के पड़ने लगते हैं। आखिर ये था कौन? ये कोई और नहीं, वही साइंटिस्ट था, ठीक है। It was the scientist who wanted to be a transparent man, जो कि क्या बनना चाहता था, एक ट्रांसपेरेंट मैन बनना चाहता था। हाँ, who happened to step in mud. इस, इसका पैर क्या हो गया था, गलती से कहां पड़ गया था, कीचड़ में पड़ गया था। गलती से उसका पैर कीचड़ में पड़ गया था, ये मामला था, है ना। ठीक है, हम्म, ठीक है, आगे देखते हैं। एक्सपेरिमेंट क्या किया उसने वो देखते हैं। हाँ, carried out experiments and experiments, उसने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए because he wanted to be a transparent person. Okay, हाँ, तो उसने एक्सपेरिमेंट्स पर एक्सपेरिमेंट्स किए, ठीक है, to make the human body transparent, ताकि वो अपनी ह्यूमन बॉडी को क्या कर दे, ट्रांसपेरेंट कर दे। स्वालोड सर्टेन रेयर ड्रग्स, वो क्या करता है, थोड़े से सर्टेन प्रकार के ड्रग्स जो होते हैं उन्हें स्वालो कर लेता है। हाँ, in the end became transparent, और फाइनली उन ड्रग्स को खाने के बाद वो क्या हो जाता है, एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाता है, यानी कि बिल्कुल ही नहीं दिखता किसी को। But had to remove the clothes to be invisible, लेकिन उसके लिए होता क्या था कि अगर उसको दिखाई नहीं देना है खुद को या दिखाना नहीं है किसी को, तो उसको एक काम करना होगा। और वो काम क्या करना होगा, वो काम ये करना होगा मेरे दोस्तों कि उसके अपने शरीर से कपड़ों को हटाना होगा, तभी वो ट्रांसपेरेंट दिखेगा, यानी दिखेगा नहीं, इनविजिबल हो जाएगा। Griffin never used his invention in a reasonable manner. अब हुआ ये कि ग्रिफिन ने अपने इस इन्वेंशन को सही तरीके से कभी यूज किया ही नहीं था। हम्म, सही तरीके से कभी यूज किया ही नहीं था। उसने इररीजनेबल तरीके से उसे यूज किया, रीजनेबल तरीके से नहीं, इररीजनेबल तरीके से। He sets his landlord's house on fire as his, sorry, as his landlord ejected him from his house. हुआ ये कि जिस घर में वो रहता था ना, उस घर से उसका जो मालिक था ना, घर का मालिक, उसने क्या किया, इस व्यक्ति को निकाल दिया।
क्यों निकाला? अब सपोज करो तुम्हारे घर के अंदर या मेरे घर के अंदर ऐसा कोई सनकी आदमी रहता है जो ना जाने क्या क्या करता है, तो हम उस आदमी को क्यों रखेंगे? लेकिन इस व्यक्ति ने क्या किया है, तो सनकी था वैसे भी, इसने क्या किया, बदला लेने के चक्कर में अपने मालिक के घर को आग लगा दी। कि अच्छा मेरे को निकालेगा, चल बेटे, हाँ झुकेगा ना आए, और उसने उसके घर को आग लगा दी। अब क्या होता है, वांटेड द हाउस क्लोथ्स। अब भाई साहब, sorry, without the house and clothes, ना तो अब उसके पास क्या कहते हैं कपड़े हैं, ना उसके पास सर ढकने के लिए कोई छत है, आखिर वो क्या करे। हाँ, in the middle of January, अब उसने ये किया भी कब, जनवरी के महीने में। अब जनवरी में इंडिया में भी बहुत सर्दी पड़ती है, तो सोचो लंदन में कितनी पड़ती होगी, तो वहां तो बर्फ होता है। अब अगर आप बिना क्लोथ के सड़कों पर निकल रहे हैं तो मान लीजिए मतलब मामला तो गजब होने वाला है। हाँ, हम अगर इंडिया की बात करें तो यहाँ की सर्दी हम सहन नहीं कर पाते हैं, तो लंदन के लोगों के व्यवहार कैसे हो जाएंगे, होते होंगे जब इतनी स्नो पड़ती होगी, है ना। विदाउट क्लोथ्स एंड हाउस, अब वो भैया ना तो उसके पास घर है ना उसके पास कुछ और है। हाँ, अब भैया उसके पास कुछ भी नहीं है, बस वो अगर उसको कहीं जाना है तो कपड़े निकालने ही पड़ेंगे। Decided to slip into a big London store for warmth. उसने ये सोचा कि ऐसे तो मर जाएंगे, हाँ ऐसे तो हमारा मध्य प्रदेश, हाँ हाँ आंध्र प्रदेश, हाँ तमिलनाडु सब एकदम से जम जाएगा, हम क्या करें। तो उसने कहा कि भाई एक काम करो, हम लंदन के किसी शॉप में जाएंगे और वहां थोड़ी गर्मी मिल जाएगी हमें। अब वो वहां गया, तो वहां गया तो शाम को वो दुकान बंद हो गई। फिर वहां उसने कपड़े लिए, कुछ खाने के लिए सामान जो पड़ा था वो लिया, सब कुछ खाया और रात को आराम से उस जगह पर जाकर सो गया। ठीक है, क्योंकि उसे पता था गलियों में घूमने से तो कोई मतलब, कोई मतलब निकलने वाला नहीं है, हाँ, मामला गड़बड़ ही होने वाला है। अब क्या होता है, couldn't manage to wake up in time the next morning. लेकिन हुआ क्या, जब आप एक्स्ट्रा खा लेते हो ना तो दूसरे दिन समय पर उठ नहीं पाते हो। और उसको जब उसको जब खाना मिला तो उसने ताबड़तोड़ बैटिंग करी, वीरेंद्र सहवाग, सहवाग वाली, है ना, फिर एम एस धोनी वगैरह सब कुछ आ गया उसकी बैटिंग में। भाई साहब ने जो मिला वो खाया, मीट मिला, पीने को बढ़िया शराब मिली, उसके बाद उसको क्लोथ्स मिल गए, फ्रूट्स मिल गए, और भी बहुत सारी चीज़ें पड़ी थी, चिकन मिल गया, सब कुछ था, वो सब कुछ खाया और उसके बाद सो गए भाई साहब जाकर रजाइयों के ऊपर। अगले दिन दुकान खुलने से पहले उठना है क्योंकि कपड़े पहन रखे हैं, कपड़े पहना हुआ तो वो सबको दिखेगा। अब वो उठ नहीं पाया और दुकान के सारे कर्मचारी आ गए थे। अब क्या करें, अगेन विदाउट क्लोथ्स। अब भाई साहब भागे, सुबह सुबह भागो क्योंकि पीछे पकड़ने के लिए लोग आ रहे हैं। ठीक है, अब दुकान दुकान वालों ने दुकान खोली, देखा सामने एक आदमी लेटा हुआ है, वो भी बंद दुकान में, ये क्या मांजरा, हम्म अब मांजरा क्या, उसने कहा भागो भैया, धोती उठाओ और भागो। लेकिन धोती उठाने का टाइम कहां दिया, वो देखो। Next day the workers arrived, काम के करने वाले लोग आ गए। Griffin fled away from the shop, लेकिन ग्रिफिन भाग गया। ग्रिफिन आगे आगे, वो पीछे पीछे, वो आगे आगे, वो पीछे पीछे।
हालांकि उसको ज्यादा समय नहीं लगा। Again shivering with cold without clothes hurried to Drury Lane. एक बार फिर से उसने अपने कपड़े जो थे निकाल दिए और फिर वो एकदम से क्या हो गया, ट्रांसपेरेंट हो गया। अब वो किसी को नहीं दिख रहा, अब वो किसी को नहीं दिख रहा है। हाँ, हरिड टू ड्ररी लेन। और फाइनली वो क्या करता है, अगली बार सोचता है कि यार अब मुझे ना किसी अच्छी जगह जाना पड़ेगा। वो किसी थिएट्रिकल कंपनी में जाता है, हाँ, जहां का सेंटर होता है ड्ररी लेन, ठीक है। इन द ड्ररी लेन क्या होता है, he found the stuff which could cover his head and face. उसने ये सोचा कि मैं अब इस बार कहीं और जाऊंगा जहां पर मेरे कंधे से ऊपर का जो ये हिस्सा है ना, मैं इसे भी ढक सकूं। तो इस बार वो थिएट्रिकल कंपनी में गया और उसका नाम था ड्ररी लेन। अब उसने क्या किया, वहां गया, उसने एक नकली नाक लगाया, एक चश्मा लिया, बढ़िया शानदार दाढ़ी मूछ आराम से पूरी मेकअप वाली ली। हम्म, he escaped from the place hitting the shopkeepers from behind and robbing him. अब क्या होता है, उस दुकान के अंदर गया, गले में जितने पैसे थे वो सब लिए, कपड़े वपड़े पहने और पीछे से दुकान वाले के सर के ऊपर जोर से हिट करता है और वहां से भाग जाता है उसके पैसे चुरा कर। लेकिन कहते हैं ना, चुराया हुआ पैसा आपकी जिंदगी में ज्यादा समय तक के लिए चलता नहीं है। मेहनत किया गया एक एक दाना आपके साथ चलता है, एक एक पैसे का हिसाब आपको देता है। लेकिन जब आप बेईमानी से, जब आप आ, ईमानदारी से काम नहीं करते हैं, तो आप ये मान के चलिए कि आप ज़्यादा समय तक सुखी नहीं रह पाएंगे। कम पैसा कमाओ, ईमानदारी से काम करो तो ज़िंदगी भर तमाम उम्र के लिए कहीं तकलीफ नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने गैर कानूनी तरीके से ईमानदारी छोड़कर बेईमानी से पैसा कमाया है तो वो आपके साथ नहीं टिकने वाला है। हाँ, मेहनत करा हुआ करोड़ों रुपया आपके साथ टिकेगा, लेकिन अगर आप ये समझ लीजिए, अगर आप ये समझ लीजिए कि मतलब मैं कहूँ गैर कानूनी तरीके से या ईमानदारी नहीं रखते हुए किया गया काम और कमाया गया पैसा आपको कभी फल नहीं मिलता उसका, और ना आपको कभी अच्छे फल उसके मिलते हैं। हाँ, he escaped from the place hitting the shopkeeper behind and robbing him. उसने उसको मारा और उसके बाद वहां से भाग गया। डिपार्टेड टू आइपिंग विलेज। अब उसने सोचा लंदन में रहना भाई साहब अपने लिए ठीक नहीं, चलो एक काम करते हैं यहां से, हाँ, रफू का चक्कर हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? रफू के चक्कर हो जाते हैं। चलिए, वो आइपिंग विलेज में आ जाता है और आइपिंग विलेज में आने के बाद वो दो कमरे बुक कर लेता है, ठीक है। डोंट वांट एनी डिस्टर्बेंस। और उसने यही कह दिया था कि मुझे किसी भी प्रकार के डिस्टर्बेंस मैं नहीं चाहता हूं, मुझे कोई छेड़ेगा नहीं, ठीक है, मुझे कोई छेड़ेगा नहीं। बहुत बढ़िया। अब क्या होता है, पेड इन एडवांस। आखिर उसने क्या किया, पैसा जो था ना वो एडवांस में चुका दिया था, ठीक है। Mrs Hall didn't try to check his identity. और मिसेस हॉल को जब पैसा मिल गया, मिसेस हॉल कौन है, आइपिंग गांव के अंदर एक सहराई है, उस सहराई की, यानी मान लो तुम होटल मान लो, सहराई समझते हो ना सब लोग, ठीक है।
ऐसे समझ लो कोई छोटा रुकने की जगह है, ठीक है। अब वहां पर वो क्या उसकी हेड है और उसको पैसा मिल गया, तो भाई सीधी बात है होटल वाले को तो पैसे से मतलब है, वो क्यों पंचायती करेगा आप कौन हो कहां से आए हो, उसको आईडी वाईडी लेनी थी वो ले लिया, बात खत्म। अब उसने एडवांस दे दिया तो उसने उसकी आईडी चेक करना लाजमी समझा ही नहीं। अब हुआ क्या, थोड़े ही समय बाद उसका पैसा खत्म हो गया। पैसा खत्म हुआ, उसने कहा मेरा नेक्स्ट चेक आने वाला है, मैं आपको पैसे दे दूंगा। लेकिन इतने ही समय में एक इंसिडेंट होता है। हाँ, a robbery was done in the study but no one was found there. एक दिन की बात है, सुबह सुबह, हाँ, मिसेस हॉल और मिस्टर हॉल जो है सुबह सुबह जल्दी उठ जाते हैं क्योंकि उनके नीचे के कमरे से अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी। वो जैसे ही नीचे देख जाते हैं उस कमरे की तरफ तो ऐसा लग रहा था, हो रहा लगता है जैसे कि कमरे में से कोई पैसे जो है ना वो चुरा रहा हो रहा था, होता है। लेकिन जैसे ही वो उस दरवाजे को खोलते हैं, कहते हैं सरेंडर, और देखते हैं उस कमरे में कोई नहीं है। अब अगर कमरे में कोई नहीं है तो आवाजें कहां से आ रही थी? ये बड़ा गजब का मामला होता है उनके साथ। Mister and Mrs Hall were surprised by this incident. दोनों पति और पत्नी बेचारे बावड़े हो जाते हैं कि ये क्या मांजरा है भैया, हुँ? कोई है ही नहीं है, आवाजें आ रही, ये क्या सीन है, हाँ ये तो बड़ा गजब का मामला है। अब क्या होता है, यहां देखो, ठीक है, यहां देखो, अब यहां क्या हुआ, suddenly the furniture of the room became alive and attacked, हाँ, मिस्टर एंड मिसेस हॉल। अचानक से कमरे में पड़ी हुई कुर्सियां, चेयर जो भी पड़े होते हैं वो एकदम से हिलने डुलने लगते हैं और एक कुर्सी तो मिस्टर एंड मिसेस हॉल के ऊपर अटैक कर देती है, उन्हें कमरे से बाहर फेंक देती है, ठीक है। ये बड़ा गजब का ही मामला होता है कि ये क्या मामला है, कोई है ही नहीं, अजीब सी बात हो गई। हम्म? मिसेस हॉल के कान के पास कोई सिसकियां ले रहा होता है, मतलब कि सांस ले रहा होता है। अब अगर कोई है ही नहीं और तुम सपोज करो तुम यहां खड़े हो और तुम्हारे पास से पीछे से कोई ऐसे करे और तुम यूं घूम के देखो और तुम्हारे पीछे कोई नहीं है तो तुम्हारे क्या हालात होंगे, सोच के देखो। हाँ हाँ, तो ऐसा ही हुआ उसके साथ, बेचारी के साथ, वो क्या करे। हाँ, the housekeeping money was also missing without any clue. और घर के घर के अंदर जो पैसा था वो बिना किसी क्लू के गायब था। ये क्या मजाक है, पैसा भी गायब, कोई है भी नहीं, आवाज भी अंदर से आ रही थी। It shocked everyone in the village. और ये बात गांव के अंदर फैल गई। अब लोग जो है, ये क्या मांजरा है, यहाँ और कुछ नहीं है, भूत है, हैं भूत है, ठीक है। साइंटिस्ट्स बिकम अ सस्पेक्ट। और क्या हुआ, अब संदेह में कौन आया, साइंटिस्ट आ गया, ठीक है। Just after the robbery he got the he got uh, the ready cash to pay the outstanding payment for the rooms. इधर चोरी होना और इधर इसके पास पैसे आना और इधर जाकर होटल के मालकिन को पैसे देना दे देना, ये बड़ा मामला थोड़ा अजीब सा लगा कि आखिर ये बात क्या है। तुम्हारे पास एक दिन पहले तक पैसा नहीं था, आज जैसे ही चोरी हुई तुम्हारे पास पैसा आ गया, तुमने उसको पैसे दे दिए जाके, तुमने दो दिन पहले तो कहा था मेरे पास पैसे नहीं है, पैसे कहां से आए? तो अब वो सस्पेक्ट, सस्पिशियस पर्सन बन गया। हाँ, Mrs Hall doubt, Mrs Hall's doubt, ठीक है, became stronger when he paid the amount. और उसका शक जो था वो एकदम साबित हो गया, हम्म, लेकिन साबित हो गया जब उसने पैसा लाकर दे दिया। ये क्या मजाक है। हाँ, अब क्या होता है, कॉल द पुलिस, उसने पुलिस को कॉल किया। Mrs Hall asked him what he was doing as he knew something was there in which he had his hand. उसने कहा सही सही बताओ मुझे तुम। इधर से उसने फोन कर दिया कांस्टेबल को, और अब आ रहे हैं श्रीमान जैफर। जैफर कौन है? वो एक कांस्टेबल है। हाँ हाँ, तो अब हुआ क्या, जैफर को फोन कर दिया, लेकिन मिसेस हॉल में इतनी अब पेशेंस नहीं थी कि वो रुक जाए। वो तो गई सीधे साइंटिस्ट से बात करने के लिए, तू मुझे ये बता कि मेरे कमरे में ऊपर तू मेरे कमरे में क्या कर रहा था, और एक बात और बता, तेरा कमरा बंद पड़ा था और उसके बाद तू वहां से निकल कर कैसे आ गया? क्योंकि मिसेस हॉल और मिस्टर हॉल जब उसके कमरे में घुसे थे ना, तब सारे कपड़े बिखरे हुए पड़े थे, वो विस्कर्स, वो नोज, वो, वो स्पेक्टिकल्स, सब कुछ बिखरा हुआ था। तो आखिर था क्या वो समझ में नहीं आ रहा था। ठीक है, ग्रिफिन ने कहा अच्छा ये बात है, तो मैं बताता हूं तुम्हें मैं कौन हूं। उसने क्या किया, स्ट्राइपिंग करना शुरू किया अपने क्लोथ्स को और अपनी बैंडेजेस को, जो भी उसके पास थे। देखो ये बैंडेज हटा रहा है, और जैसे जैसे वो हटाएगा उसकी गर्दन गायब, फिर शर्ट हटाएगा तो चेस्ट गायब, पैंट हटाएगा तो सब कुछ गायब। समझ रहे हो मेरी बात? ठीक है। The constable Jaffer was sent for, और इसी समय जैफर साहब को बुला लिया गया, इसी समय जैफर साहब को बुला लिया गया। एंड ऑफ द स्टोरी। और इस तरह से स्टोरी खत्म होती है। क्या होती है? Griffin stripped almost all the things. Griffin ने अब सारी की सारी चीजों को हटा दिया था। All tried, sorry, all tried hard to catch the scientist including the constable, but all in vain. सब लोगों ने, अब क्या हुआ कि जैफर साहब आए ना, तो जैफर साहब ने बोला किसको अरेस्ट करना बताओ। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद तो मैं जज साहब की भी नहीं सुनता। अगर मुझे किसी को पकड़ना है तो चाहे किसी इंसान का सर हो या ना हो, मैं उसे पकड़ कर रहूंगा, मैं उसे पकड़ कर रहूंगा। अब क्या होता है मेरे दोस्तों, कांस्टेबल साहब जो हैं, कांस्टेबल साहब जो हैं वो अब उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन है क्या, पहले सर गायब हुआ, फिर चेस्ट गायब हुई, फिर हाथ गायब हुए, फिर सब कुछ गायब हो गया, लेकिन कुछ नहीं हुआ, वो पकड़ा ही नहीं गया। अंत में क्या हुआ, in this way no one could hold on to stop stop stop, P लगा देंगे पीछे, स्टॉप साइंटिस्ट, साइंटिस्ट, ठीक है। And once again he escaped from the spot. और एक बार फिर से क्या हुआ, वो वहां से बचकर भाग गया और किसी की पकड़ में नहीं आया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लीजिएगा दोस्तों, पढ़ लीजिएगा अच्छे से। How did the invisible man first became visible? पहली बार इनविजिबल मैन विजिबल कब हुआ? दूसरा, why does Mrs Hall find the scientist eccentric? आपको यह बताना है कि आखिर मिसेस हॉल ने अपने साइंटिस्ट को एनसेंट्रिक क्यों कहा और क्यों माना था। अगला क्वेश्चन है Griffin was rather a lawless person. इसके ऊपर कमेंट करना है आपको और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या ग्रिफिन एक गैर मतलब कानून नहीं मानने वाला व्यक्ति था? नेक्स्ट क्वेश्चन है what impression do you form of Griffin after reading the lesson. इसके अंदर आपको उसका कैरेक्टर स्केच देना है, हालांकि ये दोनों क्वेश्चन एक जैसे ही हैं। What other extraordinary thing happened at the inn, दूसरी चीज क्या घटित हुई थी इन में, ये आपको बताना है। आपको पता ही है अभी जो मैंने कहा था सारे जो चेयर वगैरह थी वो अलाइव हो गए थे, फिर चोरी हुई थी। Why did Griffin decide to slip into a big London store? आखिर ग्रिफिन ने ये डिसाइड क्यों किया था कि उसको किसी लंदन की बड़ी स्टोर में जाना चाहिए गर्मी लेने के लिए, कपड़े लेने के लिए, है ना, हाय गर्मी, ठीक है, वो लेने के लिए। What did the Halls see in the scientist's room? आखिरी ये बताइए कि साइंटिस्ट के रूम ने श्रीमान और श्रीमती हॉल ने क्या क्या देखा। ये सात क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अगला चैप्टर मेरी तरफ से The Necklace Matilda का चैप्टर है, इसे शुरू करूं इससे पहले ये बताओ कि चैप्टर समझ में आया कि नहीं आया, फटाफट से बताओ। और आया तो ये सात क्वेश्चंस पढ़ लीजिएगा, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, मैं फिर कह रहा हूं यही पढ़ लेना। और अगर कोई दूसरा क्वेश्चन आ भी जाए तो आंसर यहीं से निकलेंगे, यानी इन्हीं क्वेश्चंस के आंसर होंगे, कुछ नहीं थोड़ा सा घुमाकर दे देंगे और कुछ भी नहीं देंगे, ठीक है भैया, फटाफट से बताओ। हाँ, क्लर्जी मैन जो था वो उसके क्या बोलते हैं पति का नाम था श्रीमती हॉल के, ठीक है, ओके ठीक है। तो अब एक बार फटाफट से कर दो शेयर और एक बार कर दो लाइक, थम्स अप दिखा दो ताकि मजा आ जाए। जब मैं वापस देखूं कि भाई हाँ इतने सारे बच्चों ने कमेंट किए हैं तो मजा आ जाएगा देखने का कि हाँ भाई वास्तविक तौर पर हाँ जबरदस्त तरीके से बच्चों को समझ में आया। क्योंकि मुझे लाइव कमेंट्स तो दिखते नहीं है, वीडियो खत्म होने के बाद आपके ला-, जो कमेंट्स होते हैं वही हम पढ़ पाते हैं, ठीक है। तो लाइव के कमेंट अलग होते हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट यही है कि फटाफट से एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि और भी किसी के पास ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए, ठीक है। बहुत बढ़िया, क्रिस्टल क्लियर है, शाबाश, वेरी गुड। मेरे पापा के पास चार पेट्रोल पंप्स हैं, क्या बात है, बुर्ज खलीफा। चलिए मेरे दोस्तों शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर सेवन The Necklace. ये चैप्टर आ, क्या कहूं आपको एक लड़की के बारे में है, मटिल्डा, जो कि मैं आपको बताऊं तो एक एनवियस गर्ल है, मतलब हर किसी चीज से वो जलती है। अगर उससे कोई खूबसूरत है तो वो उससे बात नहीं करेगी, उसकी अगर कोई फ्रेंड है जो उससे ज्यादा पैसे वाली है तो वो उसे चिढ़ती है। वो चाहती है कि मेरे घर में राजा महाराजाओं जैसे बर्तन हों, वो चाहती है कि मेरे पास महंगे महंगे कपड़े हों, वो चाहती है कि मेरे पास ज्वेलरी इतनी शानदार हो कि मुझे ही लोग देखें, और वो वैसे भी थोड़ी खूबसूरत है। लेकिन ना जाने क्यों कि भगवान ने उसे एक ऐसी फैमिली में पैदा कर दिया है जो क्लर्क्स की फैमिली थी। हाँ, वहां पर सब बाबू ही बाबू थे। बाबू बोले तो हाँ समझ रहे हो, जो हिसाब किताब करते हैं ना वो वाले, ठीक है।
तो आपको क्या करना है इस चैप्टर के अंदर ये समझना है कि जब एक इंसान ईर्ष्यालु हो जाता है ना, हाँ, जब एक इंसान ईर्ष्यालु हो जाता है ना, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से, हाँ, कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से, <clears throat> कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी प्रकार से, हम्म, क्या बोलते हैं आपके, धोखा खाता है आगे जाके, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है सर आपने बुक के अंदर ज्यादा क्वेश्चन दिए। अरे भैया ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस हैं, समझो कि तभी समझ में आएगा। तुम क्या चाहते हो पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चंस दे दूं मैं बुक वाले, तो फिर पढ़ोगे क्या, तो फिर इंपॉर्टेंट क्या होगा, तो फिर इंपॉर्टेंट क्या होगा ये बताओ। इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं रहेगा, मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं, सिर्फ इंपॉर्टेंट पढ़ो। तुम अगर पंद्रह पढ़ना चाहते हो किताब वाले पढ़ लो सारे के सारे। चलिए मेरे दोस्तों chapter number seven The Necklace की बात करते हैं। क्या होता है इस, मैंने कहा मटिल्डा नाम की लड़की है जो अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा कहते हैं ना आकांक्षाएं रखती है, महत्वाकांक्षाएं रखती है, और इस इन्हीं महत्वाकांक्षाओं की वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान होती है अपनी जिंदगी में। अब वो परेशान कैसे होती है या उसको फायदा कैसे होता है वो जानने के लिए देखते रहिए सामने। आ जाओ मेरे बेटे, क्या लिखा हुआ है about the chapter. The story is about an envious girl named Matilda. ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसका नाम है मटिल्डा। ओके, हाँ, who longed for a luxurious and admirable life. वो क्या चाहती है, एक बहुत ही शान शौकत वाली जिंदगी चाहती है और प्रशंसनीय जिंदगी चाहती है, हाँ <clears throat> प्रशंसनीय, ठीक है। But was unfortunately born in a middle class family. लेकिन उसका जन्म जो होता है ना वो भाई साहब मैं क्या बताऊं आपको, किसी मिडिल क्लास फैमिली में हो जाता है। And got mad sorry got married to a clerk, और उसकी शादी भी किसी क्लर्क से ही होती है। A simple and easy going man, जो कि कौन था, एक बड़ा ही नॉर्मल सा सीधा साधा व्यक्ति था, भला बेचारा, हाँ मेरे जैसा कोई जिसको जिंदगी में सिर्फ अपने काम से काम है, ठीक है, ऐसा कोई व्यक्ति होगा, ठीक है। अब क्या होता है, मटिल्डा, मटिल्डा जो है उसकी धर्मपत्नी थी, लेकिन not mine, <laughs> Matilda जो है वो उसकी धर्मपत्नी थी। अब होता क्या है, हाँ हमारी जो मैंने कहा था ना भावड़ी टीम है, वो देखो तुम उनको देखो। अब क्या होता है, उनकी मटिल्डा जो है वो कौन है वो देखें। Thought about a rich and luxurious life. अब होता क्या है, हाँ अब होता क्या है कि वो अपनी बहुत ही शानो शौकत वाली जिंदगी हाँ के बारे में सोचती है। Full of money and expensive structure of life. वो सोचती है चारों तरफ पैसे ही पैसे हो, बस मैं तो पैसों के बिस्तर पर लेटूं, ऐसी उसकी कामना रहती है। But everything was just opposite to her thoughts. लेकिन सब कुछ उसकी जिंदगी में अपोजिट होता है, हम्म, जो वो सोचती है वैसा कुछ भी नहीं होता। आगे क्या होता है, मटिल्डा's फ्रेंड, उसकी एक फ्रेंड होती है, क्या करती है वो, she had a friend studying with her, she was a quite prosperous lady. अब क्या होता है, उसकी दोस्त होती है जो उसके साथ पढ़ रही होती है पहले, जो कि वास्तविक तौर पर एक समृद्ध लेडी है, यानी उसके पतिदेव का अच्छा खासा बिजनेस है और उसके पास पैसे खूब है। अब क्या होता है, हम्म आगे देखें, Matilda was jealous of her and did not go to her house. Matilda जलती थी और वो उसके घर नहीं जाती थी, ठीक है। आगे क्या होता है, मटिल्डा देखो इस तरीके से रहती थी हमेशा, हाँ इस तरीके से रहती थी हमेशा। हम्म, आगे देखते हैं डिनर टाइम क्या होता है। Her husband like every, uh, everything arranged on the dinner table, dining table. अब क्या होता है, हाँ हर हस्बैंड लाइक्ड एवरीथिंग, उसके पति को तो हर चीज पसंद थी, ठीक है। जो भी डाइनिंग टेबल पर था तो वो तो कहता आ हा हा क्या मस्त सब्जी है, क्या क्या मस्त पतीला है, क्या मस्त कढ़ाई है, सबको अच्छा लगता था उसको, सब कुछ अच्छा लगता था, है ना। लेकिन but Matilda longed to have expensive utensils, हाँ, इन हर हाउस। लेकिन मटिल्डा की इच्छा रहती थी कि मेरे घर में तो बड़ा कीमती यूटेंसिल्स होने चाहिए। यूटेंसिल्स का मतलब होता है बर्तन। वो कहती थी नहीं नहीं मेरे घर में तो चांदी के बर्तन होने चाहिए, मस्त वाले, हाँ मस्त वाले चांदी के बर्तन होने चाहिए। Invitation from an education department. अब अचानक से क्या होता है, क्योंकि उसके पतिदेव एजुकेशन डिपार्टमेंट में ही क्लर्क होते हैं, तो उनको एक क्या कहते हैं ना, आ, मैं क्या कहूं, विशेष प्रकार का इन्विटेशन आता है, ठीक है। एक विशेष प्रकार का इन्विटेशन होता है जो इन्विटेशन हर किसी को नहीं गया था, सिर्फ इसके पति को आया था, ठीक है। Invitation from an educational department, she saw the invitation and threw it in the dustbin. अब वो क्या करती है, इन्विटेशन को पढ़ती है और उसको डस्टबिन में फेंक देती है। कहती है तुम ही जाओ इस पार्टी में, मैं नहीं जाने वाली। अचानक से उसका पति कहता है अरे यार मैं तो एक इन्विटेशन लेकर आया, मैंने सोचा खुश होगी। तो कहता है what happened, I thought you would be happy. वो कहते हैं अरे मैं तो सोचा था तुम खुश हो जाओगी, ये क्या हो गया। हाँ हाँ आगे देखो, denied to attend this the function. अब वो डिनाई कर देती है इस फंक्शन को, अटेंड नहीं करती, कहती है मैं नहीं करने वाली इस फंक्शन को अटेंड, तुम देख लो तुम्हारा। What do you want, should I make myself fun before everyone? हाँ तो कहते हैं तुम चाहते क्या हो, मैं जाकर उस पार्टी में अपना मजाक बनाऊं सबके सामने। हाँ तो उसका पति समझ नहीं पाता आखिर कहना क्या चाहती है। कहता I do not have clothes to wear to the party, party में पहनने के लिए मेरे पास कपड़े नहीं है। क्या कहती है, हाँ कपड़े नहीं है मेरे पास पहनने के लिए। यानी उसको एक पार्टी अटेंड करने जानी है तो उसको क्या चाहिए, अच्छे कपड़े चाहिए। अब वो वास्तविक तौर पर थी तो हाँ हूर की परी, इसमें तो कोई शक नहीं था। Why don't, uh, why don't, uh, to wear that beautiful, why don't you wear, hmm? Why don't you wear that beautiful dress, uh, in which you look gorgeous? वो कहता तुम वो वाले कपड़े क्यों नहीं पहनती हो जिसमें तुम बहुत खूबसूरत लगती हो, हाँ बड़ी खूबसूरत लगती हो, हाँ वो क्यों नहीं पहन लेती। I want it otherwise, I want it otherwise I won't attend the party. वो कहती है मुझे नई ड्रेस चाहिए, नहीं तो मैं अटेंड नहीं करने वाली इस पार्टी को, ठीक है, मुझे नए कपड़े चाहिए। वो कहता है ओके।
ठीक है, कितने रुपए लगेंगे इसको चार्ज करने के लिए? हाँ, तो बेचारी हंस, थोड़ी सी नर्वस होते हुए कहती है 400, हाँ फ्रैंक्स। 400 फ्रैंक्स कितने होते हैं आपको पता है? इंडियन रुपीस के अकॉर्डिंग लगभग साढ़े बत्तीस हजार रुपए होते हैं। उसको इतनी महँगी ड्रेस चाहिए, ठीक है, क्या 400 फ्रैंक्स। उसका पति बेचारा परेशान हो जाता है, आखिर उसने इतना सारा पैसा जो था वो अपनी एक गन खरीदने के, के लिए बचाया था, लेकिन फाइनली उसने जैसे तैसे करके उसको कहा ठीक है ये लो, लेकर आ जाओ कपड़े, जाओ। अब जैसे ही कपड़े आए तो क्या हो, हम्म, कपड़ों से कहां संतुष्टि है। अब नई प्रॉब्लम उजागर हो गई। नई प्रॉब्लम क्या थी? <clears throat> वो कहता अब क्या हुआ, हाँ अब क्यों मुंह फुला के बैठी हो, नई ड्रेस आ गई, अब ये तो पहन लो। हाँ कहता है don't want to attend the party, नहीं मुझे नहीं जाना पार्टी में। अरे अब क्या हुआ देवी जी, हाँ अब क्या हुआ देवी जी, अब क्या हो गया? हाँ तो कहती है I do not have, uh, jewels to wear, हाँ to wear, to wear, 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 to wear, ठीक है, ऑन द न्यू ड्रेस। वो कहती है मेरे पास इस नई ड्रेस के साथ पहनने के लिए ज्वेलरी नहीं है, मेरे पास हाँ इस जगह पर पहनने के लिए, इस ड्रेस के साथ पहनने के लिए ज्वेलरी नहीं है। You should wear natural flowers on, हाँ they would, uh, look beautiful. तुम वो नेचुरल फ्लावर्स क्यों नहीं लगा लेती हो, बहुत अच्छी लगोगी। पर ये कहां माननी थी मटिल्डा जी, कहती है I do not want to, मैं नहीं पहनना चाहती, ठीक है, मुझे कोई नेचुरल फ्लावर्स नहीं लगाने हैं, ठीक है। अब क्या करें, अब फ्लावर्स नहीं लगाने तो भाई साहब अब एक, एक तो उसने 400 फ्रैंक्स का क्या ले लिया, नेकलेस ले लिया, लेकिन अब आगे क्या हो, the idea to resolve the issue. अब उसने एक आइडिया लगाया, वो कहता है have your friends help, एक काम करो अपने दोस्त की मदद ले लो, ठीक है, उसे कहो वो तुम्हें ज्वेल्स दे देगी। तो कहती ओह क्या आइडिया दिया है तुमने, शानदार आइडिया है, मजा आ जाएगा, मैं जाती हूं। वो उसके पास जाती है, Matilda approaches her friend Mme Forestier, और फाइनली वो उसके पास जाती है मेमे फॉरेस्टियर के पास और कहती है कि मेमे फॉरेस्टियर मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। क्या? मुझे तुम्हारे नेकलेस चाहिए। हाँ, got a beautiful necklace of black colour, और फाइनली उसे एक शानदार ब्लैक कलर का नेकलेस पसंद आता है। हालांकि वो बहुत ज्यादा नेकलेस देखती है लेकिन उसे कोई पसंद नहीं आता, लेकिन फाइनली एक ब्लैक कलर का नेकलेस पसंद आता है। अब नेकलेस के चक्कर में भाई साहब सब भूल गई है, वो बस सुंदरता, फेयर एंड लवली जबरदस्त लगा के आए हाय हाय बन ठन चली देखो ए जाती रे जाती रे, वाह वाह वाह। हाँ, जो ठुमका लगाना है उसको पार्टी के अंदर, वो सज धज के गई एकदम शानदार। हाँ, वो सज धज कर गई है एकदम शानदार। एंजॉय द पार्टी, उसने पूरा एंजॉय किया पार्टी में। कैसे किया? Matilda, Matilda became a source of attraction to the party as well as its members. Hmm? नहीं। Matilda became a source of attraction to the party as well as its members. ठीक है, मटिल्डा पूरी पार्टी में छा गई भाई साहब, जो देखो उसी को देखे।
हाँ, जो देखो उसी को देखे, पुरुष तो पुरुष, महिलाएं भी उसी को देखे। हाँ, वो तो ना धारे, वो तो ना धारे, वो तो भाई साहब आज, हाँ ठीक है, करेंगे पार्टी सारी रात वाला, वो तो भाई साहब पूरा का पूरा पार्टी में लगी हुई थी। Everybody wanted to talk to her, वो इतनी अच्छी लग रही थी कि हर कोई व्यक्ति चाहता था कि एक बार इस मोहतरमा से बात हो जाए, थोड़ी गुफ्तगू कर लें। हाँ, वो तो खोई हुई थी क्योंकि उसने शानदार नेकलेस पहन रखा था, हर कोई व्यक्ति उसको देख रहा था, हर कोई उसकी तारीफ कर रहा था। हाँ, had fun for four o'clock, उन्होंने चार बजे तक, हम्म, हाँ चार बजे तक क्या किया, चार बजे तक क्या किया, बाय लगाएंगे यहां पे, चार बजे तक उन्होंने क्या किया, हाँ मजे लिए उस पार्टी में, और फाइनली नाचने कूदने के बाद सुबह सुबह वो घर आते हैं। अब क्योंकि पार्टी में उसके अलावा ऐसी कोई मोहतरमा थी ही नहीं जो उससे ज्यादा खूबसूरत लगे, तो वो तो अपने आप में फूले ही नहीं समा रही थी कि बस मैं ही मैं आज तो मैं ही मैं। लेकिन उस मैं में कहीं ना कहीं इतना चूर हो गई थी वो कि उसको पता ही नहीं कि सुबह के चार बज गए हैं और घर जाने का समय हो गया है। वो भी कोई बात नहीं, वो भी कोई बात नहीं। उसके बाद क्या हुआ वो गजब था। आओ दोस्तों देखते हैं। Shock to see herself in the mirror, जैसे ही वो घर पहुंची, सुबह सुबह जो भी उन्होंने कैरेज किया था, एक गाड़ी की थी, उस गाड़ी से वो घर पहुंचे, तांगा किया था उसने, मिरर में अपने आप के कपड़े वगैरह चेंज करते हैं, तो घर जाते हैं तो कपड़े चेंज करते हैं हम, ठीक है। तो उसने सोचा था क्यों ना एक बार फिर से मैं अपने आप के ओए होए होए होए, हाँ हाँ ओए होए होए, एक बार मैं अपने आप को कहां देख लूं, कांच में देख लूं, कितनी सुंदर लग रही हूं मैं। जैसे ही जाती है देखती है, कहती है ओह ये क्या, मेरा नेकलेस। अब उसको लगता है कि वो नेकलेस कहां चला गया पता नहीं, वो ढूंढने की कोशिश करती है, उसे कहीं नहीं मिलता। कहती नेकलेस, ओ मेरा नेकलेस कहां है, हाँ ट्राई टू फाइंड एवरीवेयर, हर जगह ढूंढने की कोशिश करती है लेकिन कहीं नहीं मिलता। उसका हस्बैंड बेचारा एग्जॉस्टेड हो जाता है, यानी थक जाता है, हाँ सब जगह पर सर्च करने के बाद भी उसे कुछ नहीं मिलता। अब क्या करे, ये क्या कर दिया, लोगों की संपत्ति थी हमने गुमा दी, मामला तो गड़बड़ है, अब क्या हो, हम्म अब क्या हो। कुडंट फाइंड The Necklace, वो नेकलेस को ढूंढ ही नहीं पाते हैं। व्हाट शुड वी डू, अब आगे डिपेंड करता है कि अब करना क्या है। नेकलेस तो गुम गया। अगर आप किसी की चीज मांग कर लाते हो और वो चीज अगर आपसे खो जाए या फिर वो खराब हो जाए तो इतनी बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है कि आप उन्हें सच्चाई बता ही नहीं पाते हैं, आप अगले वाले को सच्चाई बता ही नहीं पाएंगे, है ना, ठीक है। हम्म, Tara Sharma is asking sir, uh, this lecture is in Hindi or whether we can talk in English. Don't worry Tara, you can join this, there is no problem, okay?
अब देखो, अब होता है कि वो कि मैं क्या करूं। They launched an FIR and ultimately they find that we are unable, हाँ, they find themselves helpless and we should go to the police station and we have to launch a, launch an FIR. हाँ, तो वो एफआईआर को लॉन्च करवाते हैं, बट कुछ नहीं होता। Police were also helpless, police were also helpless. अब क्या होता है, हैव टू रिप्लेस इट। उसने ये सोच लिया था कि मुझे इसको रिप्लेस करना ही करना है किसी भी कंडीशन में। Borrowed money from several people. उन्होंने क्या किया, एक काम करो, अब ये नेकलेस हमें दूसरा खरीदना होगा, नहीं तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। अब उन्होंने लगभग लोगों से पैसे लिए, खुद के पास पैसे थे वो भी यूज किए, उन्होंने खूब सारे पैसे ले लिए। और आपको पता है उन्होंने एक डुप्लीकेट नेकलेस खरीदा जिसकी कीमत थी लगभग छत्तीस हजार फ्रैंक्स, थर्टी सिक्स थाउजेंड फ्रैंक्स। मैं भारतीय मुद्रा की बात नहीं कर रहा। चार सौ फ्रैंक्स का मतलब बत्तीस हजार था, तो अब छत्तीस सौ यानी आठ से मल्टीप्लाई कर लो, अस्सी से मल्टीप्लाई कर लो, हम्म, तो कितना होगा, समझ में आई कितना होगा? अस्सी से मल्टीप्लाई कर लोगे तो कितना होगा, लगभग, हाँ लगभग ये तीस लाख के आसपास पैसा जाएगा। ठीक है, हाँ तीस लाख के आसपास जाएगा, अस्सी से मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग, हम्म, चार आठ बत्तीस, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस लाख के आसपास, सत्ताईस अट्ठाईस लाख रुपए उन्होंने खर्च कर दिया। क्यों? क्योंकि ये लोगों की क्या थी, लोगों की क्या थी, हाँ लोगों की क्या थी, चीज थी। Matilda returned her friend a duplicate necklace. और मटिल्डा फाइनल ही डुप्लीकेट नेकलेस क्या करती है, ले जाकर दे देती है। लेकिन मटिल्डा को सच्चाई पता ही नहीं थी। दस साल लग जाते हैं दोस्तों पेमेंट वापस करने में, हम्म, दस साल लग जाते हैं। Suffered for a long time to repay the amount. लोगों से पैसा तो उधार ले लिया, लेकिन अब क्या करें। They started living in a rented house. उन्होंने अपना घर बेच दिया और रेंटेड हाउस में रहने लगे या फिर किराए पर डाल दिया। उन्होंने अपने घर के नौकर्स को सब जगह पर काम कर रहे थे उनको निकाल दिया। हाँ, उस औरत ने वो सब कुछ किया जो, जो उसने आज तक कभी नहीं किया था। ठीक है, did everything herself that he never did, और she never did भी लिख सकते हैं, ही और शी दोनों हैं इसमें, है ना। उसने और उसके पति ने जब कभी कुछ नहीं किया था ऐसा काम, वो उन्होंने आज किया। अब क्या हुआ, हाँ अभी इसके हालात देखो। एंजाइटी जिसे हम कहते हैं, चिंता चिता के समान होती है, और चिंता अगर आप करेंगे तो आप बहुत मुश्किल में पड़ जाएंगे। उन्होंने स्कूल बच्चों का जो था चेंज कर दिया, ठीक है, लगभग दस साल लग गए। It took ten years to repay the amount. वापस उस अमाउंट को चुकाने के लिए दस सालों का समय लगा। She lost all her charm and beauty. इन दस सालों के समय में मटिल्डा ने अपनी पूरी खूबसूरती खो दी, सब तबाह हो गया। वही औरत जो कुछ समय पहले कहते ना एकदम हीरोइन लगती थी, आजकल वो बाईजी लगती है। ठीक है, अब क्या होता है, Came across her friend after 10 years. 10 साल बाद उसके मुलाकात उसी औरत से होती है जिससे उसने जेवरात लिए थे। ठीक है, अब क्या होता है, अचानक से वो उसे देखती है और उसे जाकर मिलती है, कहती है हाय मैम फॉरेस्टियर। उसकी दोस्त का नाम है मैम फॉरेस्टियर। तो मैम फॉरेस्टियर जब उससे मिलती है तो कहती है सॉरी मैंने आपको पहचाना नहीं, I am so sorry, I do not know you. लेकिन उसे क्या पता, उसे क्या पता कि वो वही है। हुआ क्या, 10 साल पहले वो अलग दिखती थी, 10 साल बाद वो अलग दिखती है। ठीक है, तो यहां तक तो वो उसे जानते थे, लेकिन यहां उसका चेहरा पूरा बदल गया। तो उसने कह दिया नहीं नहीं मैं आपको जानते नहीं हूं मैडम, माफ करो। वो कहती अरे listen to me, I am Matilda, I am Matilda, हाँ I am Matilda, what happened to you my dear. और वो कहती ओ my God Matilda, you, what happened with you, हाँ what happened with you, it's all because of you. और सीधा ही जवाब जो आया, very straightforward answer she she gave to her. She raised an allegation saying that my condition is, हाँ, this is the, this is my condition and the main reason behind this is you. ठीक है, सो मुख्य कारण जो है वो तुम हो। You know I took a necklace from you once, तुम्हें याद है मैंने तुम्हारे पास से एक नेकलेस लिया था। कहती है हाँ मैंने उसे खो दिया था, वो तो गुम गया था। तो कहती है ऐसा कैसे हो सकता है, तुमने तो मुझे उसे रिटर्न किया था। But you return it to me right, पर तुमने तो मुझे वो वापस दे दिया था। हाँ, वो कहती है कि वो रिटर्न जो मैंने किया था वो डुप्लीकेट था, वो डुप्लीकेट था। <clears throat> I replaced it for 36,000 and it took 10 years of my life. मैंने तुम्हारे नेकलेस का पैसा चुकाने के लिए 36,000 फ्रैंक्स जो थे वो दे दिए। हाँ वो दे दिए, यानी उस 36,000 फ्रैंक्स में मैंने नया नेकलेस खरीदा और इसने मेरी ज़िंदगी को तबाह कर दिया, इसने मुझे तबाह कर दिया। 10 साल लगे मुझे वो पैसा उतारने में। ओह my dear Matilda, ये तुमने क्या किया, I am so sorry to tell you. वो नेकलेस नकली था, वो नेकलेस डुप्लीकेट था, 500 रुपए की कीमत नहीं थी उसकी। ये तुमने क्या कर दिया my dear. और इस तरीके से, इस तरीके से चैप्टर कंप्लीट हो गया। इसे कहते हैं, इसे कहते हैं बहुत सोच समझ कर निर्णय लेना, बहुत सोच समझ कर निर्णय लेना। किसी भी इंसान को देखकर हम हमारी जिंदगी में हाँ अपने आप को कम आंकें, या फिर, या फिर मैं कहूं कि किसी को देखकर मेरे पास भी वो चीज होनी चाहिए, ये भावना कभी नहीं होनी चाहिए। जितना है उसमें खुश रहो, वही जिंदगी का सबसे बड़ा शार है। ठीक है, इसलिए कहते हैं cut your coat according to your cloth.
कभी उम्मीद मत करो उन चीज़ों की जो हमारे हमारे पहुंच से बाहर है, लेकिन कोशिश हमेशा करो कि मैं उस पहुंच को एक बार अपना जिंदगी का मुकाम बना लूंगा, मैं जरूर पहुंचूंगा। अगला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, why was Matilda always unhappy? Matilda हमेशा दुखी क्यों रहती थी? Next question, what fresh problem now disturbs Mme Loisel? How is the problem of a necklace solved? ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, ध्यान रखना। How did Loisels manage to pay for the necklace? ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है। What were the reasons which caused great sufferings या suffering to Matilda? What did Matilda do to gain time for returning the lost diamond necklace to Madame Forestier? ये क्वेश्चन सेम का सेम है, ठीक है। Why was Matilda's friend astonished to see her at the end of the story? आखिर उसकी दोस्त जो थी वो उसे देखकर एकदम से सरप्राइज क्यों हो जाती है, ये आपको बताना है। तो मेरे हिसाब से इस पूरे चैप्टर में सिर्फ चार ही क्वेश्चन है, दिख आपको छह या सात रहे होंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अरे भैया सब जगह पर है, सब जगह पर है। हम्म, चलिए मेरे भैया, कोई बात नहीं, जिनको पढ़ना है वो कमेंट ही नहीं कर रहे हैं, जिनको पढ़ना है वो कमेंट ही नहीं कर रहे हैं, जिनको आपस में ही हाँ गुफ्तगू करनी है वो लड़ रहे हैं। आप तो बस पढ़ने वालों का ध्यान रखें, आप तो पढ़ने वाले जो हैं वो ध्यान रहे, ठीक है, कि हमें तो सिर्फ अर्जुन बनना है जो मछली की आंख पर ध्यान रखे, बीच में आने वाली बाधाओं से हमें कोई लेना देना नहीं है। चलिए मेरे दोस्तों, तो मिलते हैं आप सभी से अगली बार अगले लेक्चर में। क्या कहते हो, मृत्युंजय जाप गा दें, अभी गा देते हैं। देखिए, हम्म, मृत्युंजय जाप कैसे होता है? मृत्युंजय जाप एक ऐसी समय, एक ऐसा जाप है जो इंसान की जिंदगी में बहुत ज्यादा सुख लेकर आता है, संपत्ति लेकर आता है, समृद्धि लेकर आता है और शांति लेकर आता है। तो <clears throat> आप अपनी जिंदगी में जरूर गाएं। कहते हैं ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्तीयमामृतात्। आप सभी का दिन बहुत अच्छा रहे। इसी के साथ मिलता हूं आपसे अगली क्लास में। Till then bye bye, take care, see you and love you guys. Thank you so much.